पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
प्रशांत किशोर भाजपा के बी टीम हैं, ये बात सुनते ही प्रशांत किशोर की टीम के लोगों को जम करके बवाल काटने लगते हैं और कहने लगते हैं कि जो कह रहे हैं वही ए और बी टीम होंगे। आपको बता दें कि प्रशांत किशोर जिस तरह से मुख्य चुनाव जो Bihar विधानसभा के होने वाले थे उनके 243 सीटों पे अपने उम्मीदवार उतारने की बात कह करके एक तरफ जहां यात्रा कर रहे थे पिछले दो साल से, वहीं उन्होंने 2 अक्टूबर को इसी वर्ष पार्टी बनाई और पार्टी बनाने के साथ ही मुख्य चुनाव को छोड़ करके वो उपचुनाव में ही अपनी किस्मत आजमाने के लिए मैदान में कूद गए। पिछले 10 वर्षों में प्रशांत किशोर काफ़ी चर्चित हुए हैं और राजनीतिक रणनीतिकार के रूप में उनकी एक अलग पहचान बनी है। तो क्या ऐसे व्यक्ति से उम्मीदवार चयन में गलती हो सकती है? हम बात ये नहीं कह रहे हैं, हम बात ये कह रहे हैं कि लगातार प्रशांत किशोर पर ये दबाव बनता जा रहा है, कहा जाता है उन विपक्षियों के द्वारा, और ख़ास करके Bihar में तो इस बात की खूब चर्चा है कि प्रशांत किशोर भारतीय जनता पार्टी की बी टीम के रूप में काम कर रहे हैं। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर के लिए चुनाव का जो समीकरण है वो गढ़ने का एक बड़ा प्रैक्टिकल उन्होंने किया है, लेकिन क्या उसी प्रैक्टिकल में वो फेल हो गए? उन्हें नहीं पता है कि उम्मीदवारों के चयन में किस तरह की प्रक्रिया का अपनाई जाती है। क्या उनसे ये गलती हुई या फिर इसके पीछे कोई नई कहानी है? अब इस बात की चर्चा होने लगी है जब तरारी में उनके उम्मीदवार बदलने की बात की चर्चा हो गई है। दरअसल Bihar की चार सीट पर होने वाले उपचुनाव में तरारी सीट से कैंडिडेट चयन प्रशांत किशोर ने सबसे पहले किया था। ये पहले से तय था, खूब चर्चा थी और जब राजनीति में प्रशांत किशोर उतरे हैं तो उन्हें इस बात का जानकारी जरूर होगा। जब आंकड़ों के बाजीगर कहे जाते हैं और Bihar के एक एक विषय की वस्तु की उनकी जानकारी है और आंकड़े हैं, तो उन्हें इस बात का पता होगा कि भारतीय जनता पार्टी वहां से चुनाव लड़ेगी और चुनाव में कंडीडेट कौन होंगे। इन सभी बातों को लेकर के प्रशांत किशोर की जानकारी रही होगी और इसी बात को लेकर के उन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल एस के सिंह को सेना के वाइस चीफ रहे हैं, उनको पटना बुलाया और पटना बुला करके जनसुराज का टिकट थमा दिया तरारी से। तरारी के रहने वाले ही वो हैं और तरारी से उनके टिकट देने के बाद खूब चर्चा हो रही थी। एस के सिंह ने भी ये बातें तब कही थी, देख करके उन्हें उनसे बातचीत के बाद ये लग रहा था कि वो बिल्कुल ही राजनीति के लिए एकदम नए खिलाड़ी हैं। अब ऐसी स्थिति में नए खिलाड़ी को ओपनिंग करने के लिए उतार देना प्रशांत किशोर की स्ट्रेटजी का हिस्सा माना जा रहा था, लेकिन इसके पीछे अब प्रशांत किशोर कटघरे में खड़े हैं। प्रशांत किशोर का कहना है कि इलेक्शन कमीशन के रूल बुक के हिसाब से भले ही नागरिक Bihar का हो, लेकिन Bihar के किसी भी विधानसभा क्षेत्र के में अगर मतदाता के तौर पर उसकी एंट्री नहीं है तो ऐसे स्थिति में वो Bihar में चुनाव नहीं लड़ सकता है।
दरअसल वोटर लिस्ट के नाम डालने की प्रक्रिया जो है फॉर्म एट ए भरा गया है। 2020 तक जनरल साहब का नाम Bihar के वोटर लिस्ट में नहीं था। हमने आपको बताया कि 2024 में उन्हें यहाँ का वोट देना था। इसी के आधार पर बनाकर जिला प्रशासन और इलेक्शन कमीशन को उनके चुनाव लड़ने की और उनके नामांकन की भी बात की जा रही थी। अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें कहा यह जा रहा है कि प्रशांत किशोर ने सोची समझी साजिश के तहत एस के सिन्हा को, एस के सिंह को वहां चुनाव मैदान में उम्मीदवार बनाया और इसके लिए खूब चुनाव प्रचार प्रसार किया, मजबूती से लड़ने की बात भी की। लेकिन इसके पीछे कहा यह जा रहा है कि प्रशांत किशोर नहीं चाहते थे कि भारतीय जनता पार्टी वहां से चुनाव हारे। भारतीय जनता पार्टी की बी टीम के रूप में वो वोट काटने के लिए अब एक ऐसे उम्मीदवार की तलाश कर रहे हैं जो महागठबंधन यानी इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार राजू यादव का वोट काट सके। पहले उन्होंने सवर्ण उम्मीदवार देकर के भ्रम पैदा किया और उसके बाद से अब वो एक नई राजनीति कर रहे हैं। यानी कि प्रशांत किशोर पर जो आरोप लग रहे हैं वो कहे ये जा रहे हैं कि प्रशांत किशोर ने खूब सोची समझी रणनीति के तहत इस तरह की व्यवस्था की है और इस तरह से उम्मीदवार फाइनल किया है। जानकारी तो यहाँ तक मिली, सबसे पहले Bharat Live ने आपको खबर दिखाया था कि प्रशांत किशोर की टीम वहाँ कुशवाहा उम्मीदवार की तलाश कर रही है जो राजू यादव को टक्कर दे सके। वहाँ की वर्तमान जो स्थिति है तरारी की, उसमें सुनील पांडे का परिवार यानी पांडे परिवार काफ़ी वहाँ सशक्त माना जाता है चुनावी प्रक्रिया के लिए। सुनील पांडे कई बार वहाँ चुनाव जीत चुके हैं, पिछला चुनाव भी वो बहुत कम वोटों से हारे थे और अब उनके पुत्र हैं और उनके साथ पूरी एनडीए की टीम है। ऐसे में प्रशांत किशोर भारतीय जनता पार्टी से मिली जुल करके जिस तरह का रणनीति कर रहे हैं वो साफ बता रहा है कि कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर पर दबाव बनता जा रहा है। आपको बता दें, इसी बात को लेकर के राष्ट्रीय जनता दल लगातार आरोप लगाती रही है कि प्रशांत किशोर भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है और वो विपक्ष को कमजोर करने के लिए आए हैं, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाएंगे। अब देखना दिलचस्प होगा कि प्रशांत किशोर पर लगे ये आरोप किस तरह से वो ठीक करते हैं या इसका जवाब देते हैं। हालांकि प्रशांत किशोर ने साफ कर दिया है कि एक ये छोटी सी एक मिस्टेक है जिसको लेकर के इतना ज़्यादा हाइप बनाने की ज़रूरत नहीं है। उम्मीदवार कई हैं, इसीलिए उनका कहना है कि हम पाँच-पाँच उम्मीदवारों को लाइन में खड़ा करते हैं, पहला नहीं तो दूसरा जरूर सक्षम होगा। अब देखना होगा कि क्या उन पांच लोगों के नाम जो एस के सिंह के साथ जुड़े हुए थे उम्मीदवारी के लिए, उनमें से किसी को आप उम्मीदवारी मिलती है या फिर जो बार बार ये चर्चा चल रही है भीतर खाने में, जो हम तक जानकारी आई है कि वहाँ से किसी कुशवाहा उम्मीदवार को उतारेंगे।
जुड़े रहेगा Bharatlive के साथ, सारी चीज़ें एक एक करके 24 से 48 घंटे के अंदर में खुलकर सामने आ जाएंगी। लेकिन एक बात तो जरूर है कि प्रशांत किशोर कटघरे में जरूर खड़ा हो गए हैं जैसे ही तरारी में उम्मीदवार बदलने की बात शुरू होती है। अब देखना होगा कि एक और सीट रामगढ़, जहां भारतीय जनता पार्टी लड़ रही है, वहां किस तरह का उम्मीदवार देते हैं। कहा तो ये जा रहा था कि वहां मजबूत उम्मीदवार देंगे, लेकिन 5 उम्मीदवारों के नाम उन्होंने तय किए हैं। अब वो उम्मीदवार कितना सक्षम होते हैं, कितने मजबूत हैं, ये भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। जुड़े रहिए Bharatlive के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।